केन्या के प्रतिनिती मंडल ने DFC CIL के निदेशक एंश्रिनिवास के साथ वेस्टर्न डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर का दौरा किया इस प्रतिनिती मंडल में केन्या की विभिन काउंटियों के गवर्नर और अधिकारी शामिल थे इस दौरान प्रतिनिती मंडल ने दिली केंट से रिवाडी तक यात्रा की और डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर के विकास और इसके ऑपरेशन सिस्टम के बारे में जानकारी ली They were interested in looking at the dedicated freight corridor and the operations which we have been doing because significant lowering of logistics cost is the main aim so improving the logistics in Kenyan country also is their aim so they are looking at the facilities and they may express an interest in dedicated freight रेलवे के बुनियादी धांचे के विकास की दृष्टी से, डेडिकेटेट फ्रेट कॉरिडोर सरकार द्वारा शुरू की गई सबसे बड़ी रेल परयोजनाओ में से एक है। जाहिर है इससे देश के अध्योकिक विकास में तेजी आएगी और देश आर्थिक तोर पर और भी ज्यादा मजबूत बनेगा।